नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News और मैं हूँ आपके साथ मनिश कुमार सेंग जनसुराज के सूतरधार और चुनावी रणीतिकार प्रशांत किशोर आज पार्टी का आधिकारी ग्रूप से एलान करेंगे गांधी जैनती के मौके पर जनसुराज एक राजनीतिक दल बनने जा रहा है इसके लिए पटना के वेटनरी कॉलिज ग्राउंड में जनसुराज के प्रमुख प्रशांत किशोर ने पूरी तरह से तयारियां कर ली है लाखों की संक्या में लोगों के पहुँचने का दावा किया गया है शहर को पोस्टर बैनर से पार्ट दिया गया है पार्टी की गठन से एक दिन पहले मंगलवार को प्रशांत किशोर ने बड़ा बयान दिया है क्या वह सीएम का चेहरा होंगे, क्या चुनाव लड़ेंगे इस पर पूरी तरह से प्रशांत किशोर बोलते वे नदराए एक इंटरव्यू में प्रशांत किशोर ने मंगलवार को कहा कि शाररीक और मांसिक रूप से स्वस्थ नहीं होने के पावजूद मुख्यमत्री नितीश कुमार का समर्तन करने के लिए बिहार में भारती जंता पार्टी का वही हश्रवों का जो लालू प्रसाज को जंगल राज लागू करने में मदद करने के लिए कॉंग्रेस का हुआ था उन्होंने कहा कि बिहार अगले साल होने वाले विदानसवाज चुनाओं में बतलाव के लिए तयार है राज्य में कई राजनीतिक पार्टी की मौजूद्गी के बीच अपनी नई पार्टी के बविश्य को लेकर किये जा रहे सवालों को खारिज कर दिया दावा किया कि लोग दोनों प्रतिदंती गड़बंदनों को उखाड फैकेंगे जिन्होंने तीस साल पहले अधिक समय तक राज्य को सबसे गरीब और पिछड़ा बना कर रखा है ताकि प्रशांत किशोर की पार्टी को 243 सदस्य विधानसवा में पूर्ण बहुमत मिल सके यह पूछे जाने पर कि क्या वह चुनाव लड़ेंगे या पार्टी की ओर से मुख्यमंत्र की कपद का चेहरा बनेंगे तो प्रशांत किशोर कहते वे नजराए कि यह उन पार्टी के नेताओं को दै करना है उन्होंने कहा अगर उन्हें लगता है कि उनका चुनाव लड़ना अच्छा होगा तो वे लड़ेंगे इस दौरान बीजेपी पर निशाना साथते वे प्र राजनीती के आखरी दोर में हैं और अब उनके नाम पर चुनाव नहीं जीते जा सकते हैं उनके समर्थक भी जानते हैं कि उनकी वरतमान शारिरिक मानसिक और राजनीतिक इस्तिती में वे किसी भी तरह से बिहार जैसे राजी को चलाने की इस्तिती में फिलाल नहीं है बातचीत में पीके ने कहा कि भारतिय जन्ता पार्टी की मजबूरी है कि दिल्ली में अपनी सरकार कायम रखने के लिए उसे बिहार में नितीश कुमार को सत्ता में बनाए रखना है उन्होंने कहा भालपा को पता है कि अगर नितीश कुमार सत्ता में रहेंगे तो उसका गठबंदन हार जाएगा लेकिन यह भारद्य जनता पार्टी की राजनीतिक मजबूरी है बिहार के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले नितीश कुमार के शारिरीक और मांसिक रूप से स्वस्त नहीं होने के उनके दावे के बारे में पूछे जाने पर कि प्रशान किशोर ने राज्य के कई ज्वलंत मुद्दो पर सीम की चुप्पी का हवाला तक दे इस क्रम में उन्होंने बाड, भूमी सर्वेक्षन और स्मार्ट मीटर विवाद आदी मुद्दो पर जिक्र किया यह पूछे जाने पर कि क्या उन्हें लगता है कि नितीश कुमार अगले विदानसवा चुनाव में राजत का नित्रत्व करेंगे इस पर कहा कि जेडियू नेता का करियर खत्म होने वाला है और 2020 के चिनावों में भी लोगों ने यही संदेश दिया था जब जनता दल उनाइटेड के वल 42 सीट जीत सकी थी महीं भाजपा 74 और मुख्य विपक्षी पार्टी राजत 75 से काफी पीछे थी उन्होंने दावा किया कि उनकी पार्टी को फोंड बहुमत बिलेगा और वह किसी अन्य गड़बंदन से हाथ नहीं मिलाएगी अब ऐसे में प्रशांत किशोर जिस तरह से तमाम दावे करते वे नजर आ रहे हैं और एंडिय और इंडिया गड़बंदन को कड़ी चिनौती देते वे नजर आ रहे हैं तो अब उनके दावों में कितना दम है ये देखने के लिए आगे बिहार विदान सवाज चिनाव प कर अप्रिश को מסailing है कितना से भी चीडत कि देखने को